हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आप ही के चैनल में। आज हम बात करेंगे yes bank के बारे में। जिन लोगों ने भी yes bank का स्टॉक अपने पोर्टफोलियो में उठाकर रखा था उन्हें काफ़ी निराशा देखने को मिल रही है। क्वार्टरली रिजल्ट के बाद कई लोगों ने इसे बेच दिया है और कई लोग अभी भी अपने पोर्टफोलियो में बचा कर रखे हुए हैं क्योंकि उन्हें समझ में नहीं आ रहा है क्या करें इस पर्टिकुलर स्टॉक का। अगर आपने भी yes bank में निवेश किया है और जानना चाहते हैं आगे हम क्या करें, इसे होल्ड करें, सेल करें या फ्रेश बाइंग करें, तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिए, आपको ज़रूर इसका सोल्यूशन मिल जाएगा। और इसके रिलेटेड काफ़ी सारी न्यूज़ निकल कर आ रही है मार्केट में। रेटिंग एजेंसीज ने इसका क्या टारगेट दिया है वो भी हम आगे वीडियो में देखेंगे। आज का वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, एंड तक बने रहिए। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले एक रिमाइंडर दे देता हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और उसके बाद जो, जो बेल की घंटी है वो भी दबा दीजिए ताकि आपको इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं एक डिस्क्लेमर के साथ। सबसे पहले तो हम इसका परफॉर्मेंस देख लेते हैं। इसने क्लोजिंग दी है फिफ्टीन रुपीज सेवेंटी पैसे पर। अगर हम परसेंटेज में देखें तो zero point zero nine percent की गिरावट देखने को मिली है, जबकि बैंक निफ्टी में आपने देखा ही है अप्रोक्सीमेटली 1.23% का बड़ा जंप देखने को मिला था। सभी बैंकिंग स्टॉक्स भाग रहे थे, लेकिन yes bank एक ऐसा स्टॉक था जो उल्टी दिशा में चल रहा था। फ्रेंड्स, आज दिन भर ये पंद्रह रुपए पचास पैसे और सोलह रुपए के बीच में ही चलता रहा है। ये ओपन हुआ था फिफ्टीन रुपीज फिफ्टी पैसे पर, ये हाई लगाया सिक्सटीन रुपीज, लो लगाया फिफ्टीन रुपीज फिफ्टी पैसे। अगर आप इसमें पॉजिटिव साइड देखें फ्रेंड्स, जो बड़ी गिरावट एक्सपेक्ट कर रहे थे टेन परसेंट ट्वेल्व परसेंट, ऐसी कोई बड़ी गिरावट देखने को नहीं मिली, तो हमें अपने आप को संतुष्ट करना पड़ेगा फ्रेंड्स, क्योंकि सिर्फ थ्री परसेंट की गिरावट देखने को मिली है इसमें। वो सिर्फ एक या दो दिन में रिकवर कर ले सकता है। अगर आप मेरी बात से सहमत है तो लाइक बटन दबा दीजिए। और जैसे कि मैंने अपने पिछले वीडियो में ऑलरेडी शेयर किया था, जो भी फ्रेश बाइंग करना चाह रहे हैं उन्हें रिजल्ट तक वेट करना चाहिए, इसके बाद ही निवेश करने के लिए सोचना चाहिए। अभी इस पर्टिकुलर स्टॉक को सेटल होने दीजिए, इसके बाद इसमें निवेश करने के लिए सोचिएगा। चलिए नेक्स्ट हम वॉल्यूम एनालिसिस कर लेते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं वन मंथ का एवरेज है ट्वेल्व करोड़, वन वीक का एवरेज ट्वेंटी करोड़ और लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इलेवन करोड़ का वॉल्यूम था। और आज देख सकते हैं एक बड़ी मात्रा में ट्रेडिंग हुई है, नाइनटीन करोड़ का वॉल्यूम था फ्रेंड्स, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है। चलिए नेक्स्ट न्यूज क्या निकल कर आई है वो भी हम देख लेते हैं। Yes bank share dips after Q four result, hold exit और एक्यूमुलेट। होल्ड करे, एग्जिट करे या खरीदारी करे। तो देख लेते हैं फ्रेंड्स एनालिस्ट का क्या मानना है और कहां तक उनका टारगेट है। यहाँ आप देख सकते हैं Yes Bank share witness heavy sell off, भारी बिकवाली हुई है yes bank में Q4 के रिजल्ट को लेकर। ये ओपन हुआ था फिफ्टीन रुपीज फिफ्टी पैसे पर और लगभग फोर परसेंट इसमें डिप देखने को मिला है फ्रेंड्स। फ्राइडे इसने क्लोजिंग दी थी सिक्सटीन रुपीज ट्वेंटी पैसे।
अगर हम आगे देखें friends, Yes Bank reported rise in provisioning that has gone down negative among the Dalal Street investors and observers. जैसे कि आपको पता ही है, yes bank का प्रोविजन एक बड़ी मात्रा में रहने की वजह से इसका रिजल्ट काफ़ी खराब आया है ईयर ऑन ईयर, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर इसमें इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। इसलिए आपको सिर्फ मात्र तीन परसेंट की गिरावट देखने को मिली है फ्रेंड्स। इसके प्रोविजंस बढ़ने पर अब मैनेजमेंट पर सवाल उठ रहे हैं फ्रेंड्स। तीन साल से अधिक हो चुका है yes bank को, ये yes bank एसबीआई के सुपरविजन में है। एसबीआई के सुपरविजन में रहने के बाद भी इसके प्रोविजंस बढ़ रहे हैं, तो ये एक बड़ा सवाल मैनेजमेंट को पूछा जा रहा है फ्रेंड्स, और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की क्रेडिबिलिटी पर भी सवाल उठ रहे हैं। अगर हम आगे देखें, Ravi Singhal CEO at GCL broking, इनका मानना भी वही है, Q4 result में प्रोविजनिंग ज़्यादा रिपोर्ट करने की वजह से इसमें गिरावट देखने को मिल रही है। और यहाँ आप लास्ट लाइन में देख सकते हैं, उन्होंने भी यही बताया है, yes bank पिछले तीन साल से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नेंस में रहने के बाद भी ये अपने बैड डेब्ट्स को मैनेज नहीं कर पा रही है और ये एक बहुत बड़ा चिंता का विषय बन चुका है yes bank के लिए। अगर हम और आगे देखें, सुमित बगाड़िया चॉइस ब्रोकिंग के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है सुमित बगाड़िया, उनका मानना है yes bank का एक इमीडिएट सपोर्ट रहेगा फिफ्टीन रुपीज ट्वेंटी फाइव पैसे पर और ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और उसका रेसिस्टेंस रहेगा एटीन रुपीज फिफ्टी पैसे। अगर ऊपर की तरफ जाता है तो एटीन रुपीज फिफ्टी पैसे के ऊपर निकलता है तब इसमें बड़ी तेजी आ सकती है। और उन्होंने सजेशन दिया है जिसके पास भी yes bank का स्टॉक है उनके पोर्टफोलियो में फिफ्टीन रुपीज का स्टॉप लॉस लगाकर चले और जो फ्रेश बाइंग करना चाह रहे हैं उन्हें एटीन रुपीज फिफ्टी पैसे के ऊपर ही बाइंग करने के लिए सजेस्ट किया है। अगर हम और आगे देखें तो यहाँ आप देख सकते हैं रवि सिंघल जो कि जीसीएल ब्रोकिंग के सीईओ है, उन्होंने कहा है yes bank 22 से 24 रुपीज जा सकता है। कब जा सकता है? ये एटीन रुपीज फिफ्टी पैसे के ऊपर निकलना होगा, तब ये 22 से 24 रुपीज का टारगेट भी अचीव कर लेगा। इस समय अगर ये 15 रुपीज के नीचे स्लिप होता है, यानी कि 15 रुपीज का जो सपोर्ट है ब्रेक करता है, तो ये ट्वेल्व रुपीज़ फिफ्टी पैसे या थर्टीन रुपीज़ भी आ सकता है। मेरा भी यही मानना है फ्रेंड्स, फिफ्टीन रुपीज़ का स्टॉप लॉस लगाकर चलिए। किसी ने बहुत ही खूब कहा है, small loss is better than big loss. तो इस तरह से आप स्टॉप लॉस लगाकर चलिए, अगर नीचे भी फॉल होता है तो आप एग्जिट हो सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हम चार्ट पर देख लेते हैं कैंडल स्टिक पैटर्न क्या बता रहा है और शेयर होल्डर्स को क्या करना चाहिए। यहाँ आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, जैसे कि हमने कल के वीडियो में डिस्कस किया था, यहाँ पर एक गिरावट हो सकती है, वैसे ही देखने को मिला है। और अच्छी बात यह है कि इसमें टेन परसेंट, ट्वेल्व परसेंट इतनी बड़ी गिरावट नहीं हुई है, सिर्फ थ्री परसेंट की गिरावट हुई है फ्रेंड्स। और जिस तरह का कैंडल बनाया है वो इंडिकेट करता है कि ये बाउंस बैक भी कर सकता है। जो फ्रेश बाइंग करना चाह रहे हैं मैं उन्हें सजेस्ट करूंगा जब ये दो तीन दिन में सेटल हो जाएगा तब इसमें निवेश करने के लिए सोचिएगा। इस समय हेस्टी बाइंग मत कीजिए, यानी कि भाग दौड़ कर कर बाइंग मत कीजिए, इसे और नीचे आने दीजिए या सेटल होने दीजिए, इसके बाद इसमें फ्रेश बाइंग करने के लिए सोच सकते हैं। और जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड है मैं उन्हें सजेस्ट करूंगा कि इसे होल्ड करके चलिए। इसे रिकवर करने के लिए थोड़ा समय लग सकता है, लेकिन ये ज़रूर रिकवर करेगा, क्योंकि प्रशांत कुमार जी का रिसेंटली एक इंटरव्यू आया था, उसमें उन्होंने क्लियरली कहा है उनके जो वीक एरियाज है वहां पर इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। आपका क्या ओपिनियन है yes bank को लेकर, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप yes bank के शेयर होल्ड करते हैं तो बताइएगा किस प्राइस पर और कितनी क्वांटिटी होल्ड करते हैं। फ्रेंड्स, ये तो मेरे व्यूज़ थे। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लेकर ही इन्वेस्ट कीजिए। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो इसे लाइक कर कर एनकरेज करिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और उसके बाद जो बेल की घंटी है वो भी दबा दीजिए ताकि आपको इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस सबसे पहले मिलती रहे। धन्यवाद।